दोस्तों करंटली टाइम चल रहा है ट्वेल्थ के बहुत सारे रिजल्ट्स का और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने अपने ट्वेल्थ के रिजल्ट डिक्लेयर कर चुके हैं। अगर आपका नहीं हुआ है डिक्लेयर तो मैं भी आपके पंद्रह बीस दिनों में डिक्लेयर हो जाएगा। तो ट्वेल्थ के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन आपकी लाइफ में होगा कि आप करियर कहाँ पे बनाओगे, और जो लोग बी Pharmacy को इस साल आ रहे हैं इनके लिए आज का ये वीडियो होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम दो चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। नंबर वन चीज़ होगी कि कौन से लोगों को बी Pharmacy को इस साल आना चाहिए या फिर कौन से लोगों को बी Pharmacy को एडमिशन लेना चाहिए, और नंबर टू थिंग होगी कि बी Pharmacy वाले, आ, बी Pharmacy में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो कौन सी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि इस साल चीज़ें बहुत अलग है as compare to other years, previous years of twelfth result. आज की इस वीडियो को मैं स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ पे हम बात करते हैं बी Pharmacy के रिलेटेड बहुत सारे सवाल और बहुत सारे गॉसिप के बारे में। नंबर वन पॉइंट के ऊपर हम बात करते हैं कि कौन से लोगों को बी Pharmacy को इस साल आना चाहिए। इसमें सबसे पहले और बहुत ज़्यादा बेसिक बात है कि अगर आप ऐसे हो जो कि बायोलॉजी के अच्छे स्टूडेंट हो, अगर आप ऐसे हो जो केमिस्ट्री भी थोड़ी बहुत हैंडल कर लेते हो, थोड़ी बहुत नहीं बहुत ज़्यादा, और अगर आप ऐसे हो जो कि मैथमेटिक्स को भी पसंद करती हो, उन सारे लोगों को बी Pharmacy को आना चाहिए। क्योंकि पहले ऐसे होता था कि मैथमेटिक्स नहीं हुआ करता था, पहले ऐसा टाइम था जिनको बायोलॉजी नहीं आता था वो बी Pharmacy को आना चाहते थे तो आ सकते थे, मैथमेटिक्स ग्रुप था तो वो आ सकते थे, बायोलॉजी ग्रुप था भी आ सकते थे। लेकिन कुछ सालों से, पिछले दो तीन सालों से सिलेबस हो गया है चेंज, यहाँ पे ऐड हुए, ऐड हो चुके हैं मैथमेटिक्स और बायोलॉजी दोनों भी सब्जेक्ट्स। दोनों भी सब्जेक्ट आपको फर्स्ट ईयर में अपीयर करने होते हैं। अगर आप मैथमेटिक्स ट्वेल्थ में था तो आपको बायोलॉजी लेना पड़ता है बी Pharmacy को, अगर ट्वेल्थ में बायोलॉजी था तो आपको फर्स्ट ईयर में मैथमेटिक्स लेना पड़ता है। तो अगर आप दोनों सब्जेक्ट को मैनेज कर सकते हैं तो आपको बी Pharmacy को कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसी कोई करियर ऑप्शन ढूंढ रहे हो कोई एक सब्जेक्ट को अवॉइड करने के लिए, तो B Pharmacy is not career for you. Because यहाँ पे हम बात करते हैं बी Pharmacy में बहुत सारे केमिस्ट्री के बारे में, बहुत सारी बायोलॉजी के बारे में, बहुत सारे केमिकल और बहुत सारे फॉर्मूलाज के बारे में। आपको pharmaceutical इंजीनियरिंग नाम का भी सब्जेक्ट रहेगा, आपको केमिस्ट्री भी रहेगी और फार्माकोलॉजी और ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी जैसे बायोलॉजी के सब्जेक्ट्स भी रहेंगे। अगर आप थोड़े से ओवरऑल पर्सनैलिटी है, अगर आप ऐसी हो जो कि सारी चीज़ों को पसंद करते हो, तो आपको बी Pharmacy को ज़रूर कंसिडर करना चाहिए। नंबर टू पॉइंट के ऊपर हम बात करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको बी Pharmacy को कौन से लोगों को या फिर बी फार्मा, बी Pharmacy को आने से पहले कौन सी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और इसमें सबसे पहला जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस साल के ट्वेल्थ के रिजल्ट्स। अब बात ऐसी है कि इस साल बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने अपने एग्ज़ाम्स नहीं लिए, एग्ज़ाम्स लिए तो उन्होंने जो स्कोर था लोगों का वो प्रीवियस ईयर यानी इलेवेंथ ट्वेल्थ इलेवेंथ नाइन्थ या फिर टेंथ के बेसिस के ऊपर अपना रिजल्ट डिक्लेयर किया है। मैं बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ को देख चुका हूँ कि इन्होंने रिजल्ट अपना ऐसे ही डिक्लेयर किया है, क्योंकि कोविड के कारण एग्जामिनेशन हॉल नहीं भर सके, एग्जामिनेशन नहीं हो पाई और स्टूडेंट्स डायरेक्टली अपग्रेड हो गए नेक्स्ट सेमेस्टर में, नेक्स्ट ईयर में।
सेमेस्टर नहीं, डायरेक्टली नेक्स्ट ईयर में, यानी उनकी 12th हो गई, खल्लास खत्म हो गई और विदाउट एग्जाम दिए बना। बहुत सारे लोगों को मार्क्स इतने ज़्यादा है इस साल, 75-80% बहुत इजीली पड़ चुके हैं लोगों को। अगर आप इन सारे चक्करों में पड़ोगे, अगर आप ऐसे हो जो कि इन मार्क्स को कंसिडर करके बी Pharmacy को आना चाहते हो, तो एक चीज़ का ध्यान में रखना, बी Pharmacy कोई ईजी कोर्स नहीं है। अगर आप जैसे जैसे आगे जाओगे आपको बायोलॉजी की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, मैथमेटिक्स भी अच्छा होना चाहिए। मैथमेटिक्स हालांकि फर्स्ट ईयर में होता है, बाकी ईयर में ज़्यादा नहीं होता, लेकिन फिर भी मैथमेटिक्स से आप दूर नहीं भाग सकते। अगर आपको केमिस्ट्री भी पसंद है तो ही आपको बी Pharmacy को आना चाहिए। और दूसरी बात, कौन, अ, आने से पहले एक चीज़ और ध्यान में रखना कि इस 12th के रिजल्ट के बेसिस के ऊपर अपने करियर का डिसीजन मत लेना। बहुत सारे लोग इस वजह से गलती कर सकते हैं। बहुत सारे लोग के रिजल्ट्स इतने अच्छे हैं जो कि मैं बोल नहीं रहा हूँ कि अच्छे रिजल्ट्स नहीं होने चाहिए, लेकिन एटलीस्ट रियलिस्टिक बेस के ऊपर आपके रिजल्ट्स होने चाहिए। मुझे खुद को 75% भी नहीं थे 12th के लिए, लेकिन मैं बहुत अच्छे तरीके से बी Pharmacy को कंप्लीट कर पाया। तो बहुत सारे लोग हैं जो इस साल आने वाले दिनों में फंस सकते हैं। बी Pharmacy को आने के बाद उन्हें पता चलेगा कि इतनी कितनी टफ लेवल होती है, कितना ज़्यादा टफ टफ कोर्स होता है। ये सारी चीज़ें थी जो कि 12th के लोगों को ध्यान में रखनी चाहिए अगर आप बी Pharmacy को अपना दुनिया, अपनी करियर, अपनी लाइफ बनाना चाहते हो। ऑल द बेस्ट सारे लोगों को जितने सारे 12th पास हो, पास आउट हो चुके हैं और जो कि अपने लाइफ में कुछ आगे करेंगे। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ बी Pharmacy को आना चाहिए, मैं ऐसा कह रहा हूँ कि आपको जो भी करना है अच्छे तरीके से करो और सोच समझ कर डिसीजन ले लो। इस वीडियो को मैं एंड करूँ उससे पहले एक और एक रिक्वेस्ट है कि हम बहुत सारे कंसल्टेंट कॉल करंटली अरेंज, अरेंज कर रहे हैं, तो अगर आप हमारे साथ बात करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक, बुक कॉल विथ मी ऐसा ऑप्शन आपके पास है, वहाँ से हम आप, आपके साथ बात कर सकते हैं, आप हमसे बात कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।